ना फ्री का ग्यान ना बक्वास बस हर खबर पर आपका एंगल तभी तो नंबर वन है दा एंगल सब्सक्राइब कीजिए और लाइक और कमेंट चिपकाईए नमस्कार ना इंगल में आप सभी का स्वागत है इस वक्त की बड़ी खबरे लेकर मैं हूँ आपके साथ इदुशर्मा सबसे पहले नजर डालेंगे सुर्खियों पर S.E.O. की बैठक में पीएम मोदी ने पाकिस्तान पर साधा निशाना कहा आतंगवाद को पना देने वालों के खिलाफ को सक्त कारवाई डॉक्टरों की हर्ताल का देश भर में बुरा असर बंगाल के आरजी कर मेडिकल कॉलेज के 126 डॉक्टरों ने दिया इस्तिफा मरीजों की खालत खरा सरिस्का में बाग S.T.16 की मौद पर सरकार सब मुठ्यमंत्री अशोग गहलोत ने भी जांच के आदेज किर्गस्तान के राजधाने बिशकेक में आयोजित S.C.O. समिट में प्रधान मंत्री नरेंदर मूदी ने आतंगवाद को लेकर पाकिस्तान पर इशारों में निशाना साधा उन्होंने इसके लिए एक अंतराश्ट्रे सम्मिलन बुलाने की भी मांग की पीम ने मदे एशिया में चाबहार पोर्ड और अश्काबाद व्यापार समझोते का जिक्र करते वे पीम ने कहा कि व्यापार के साथ हम पिपल टू पिपल कनेक्टिविटी को भी बढ़ा रहे हैं अफगानिस्तान का विशेश रूप से उलेक करते वे कहा कि इस देश में शांती और सिर्ता बहुत जरूरी है और इस दिशा में S.E.O. काम कर रहा है उन्होंने कहा कि S.E.O. देशों में बहतर कनेक्टिविटी बहुत जरूरी है भारत S.E.O. सदस्य देशों के बीच आर्थिक विकास के लिए अनुकूल माहूल बनाने के लिए प्रतीब बद्ध है भारत अक्षा उर्जा का छटा और सौर उर्जा का पांचवा सबसे जादा उत्पादन करने वाला देश है टूरिजम को बड़ावा देने के लिए S.E.O. देशों के लोगों के लिए हेल्प नाइन शुरूर होगी पश्चिम बंगाल में पिछले चार दिनों से हर्टाल कर रहे जूनियर डॉक्टर्स को देशफर के डॉक्टर्स का साथ मिला है इसके साथ ही बंगाल के आरजी कर मेडिकल कॉलेज और हॉस्पिटल के 126 प्रदर्शन कर रहे डॉक्टरों ने अपना सामोहिक स्तिफा सौप दिया है नौर्थ बंगाल मेडिकल कॉलेज और अस्पताल के 27 डॉक्टर्स ने भी अपना स्तिफा दे दिया है सबी का कहना है कि मौजुदा स्तिती की प्रतिक्रिया के रूप में हम सेवा देने में ऐसा मर्थ हैं दूसरी तरफ डॉक्टर्स के प्रदाशन और हर्ताल के कारण दिली की एम्स सब्दर जंग समेत देश के कई हिस्सों में अस्पतालों में मरीज परिशान दिखे एम्स के रेजिजन्ट डॉक्टर्स ने एक दिन का सांकेतिक हर्ताल का एलान किया इसी वज़े से आज रेजिजन्ट डॉक्टरों ने OPD और रूटीन सेवा ठप कर दी इसके अलावा सिर्पर पट्टी बांग कर एम्स अस्पताल में विरोध प्रदर्शन किया इस बीच कलकता हाइकोर्ट ने पच्चिम मंगाल सरकार को जटका देते वे कहां कि पहले वे हर्ताली डॉक्टर से बातचीत करें और उसे मनाएं कलकता हाइकोर्ट में डॉक्टर्स के हर्ताल के खिलाफ याचिका दाखिल की गई थी और कहा गया था कि अदालट डॉक्टर्स को काम पर तुरंत लोटने का आदेश दें। डॉक्टरों के हर्टाल से गिरी हुई पश्चिम बंगाल की मुख्या मंतरी मम्ता बनर जी ने विपक्षी गलों पर हमला बोलनी के लिए बांगला कार्ड खेला। बहरी लोगों के बहाने बीजेपी पर निशाना साथते वे मम्ता ने कहा अगर आप बंगाल में हैं तो आपको बंगला बोलनी होगी। उन्होंने कहा कि मैं ऐसे अपराध्यों को बरदाश्त नहीं करूंगी जो बंगल में रहते हैं और बाइक पर घूमते हैं। मम्ता ने ये भी कहा कि वे पश्चिम बंगाल को गुजरात नहीं बनने देंगी। उत्तर चोईस परगना जिले में त्रिनमुल कॉंग्रेस की रैली को संभोधित करते वे मम्ता ने बीजेपी पर जमकर निशाना साथा। उन्होंने कहा कि हमें बांगला को आगे लाना जब मैं बिहार, यूपी, पंजाब जाती हूँ तो वहां भाशा बोलती हूँ। अगर आप पश्चिम बंगाल में रहते हैं तो आपको बांगला बोली ही होगी। एक मकान में आतंकी चिपे हैं। सूचना पर सैना की पचपन आरार, जम्मो कश्मीर पुलिस और सी आरपीफ के जवानों ने इलाके को घेर लिया, आतंगवादियों ने खुद को घिरा देख, सुरक्षा बलो पर फाइरिंग कर दी। जिसका सुरक्षा बलो ने मूँ 2006 के माले गाव धमा के मामले के चार आरोपियों को जमाना दे दी है। 2013 से जिल में बंद चारो आरोपियों ने विशेश अदालत के जून 2016 में उनकी जमाना त्याची का खारिच करने के बाद उसी साल उचनयाले का रुक किया था। नासिक के नजदिक माले गाव में हमीद्या मस्जित के पास स्तित कबरिस्तान के बाहर 8 सितंबर 2006 को सिलसिले वार धमाके हुए थे। सुप्रीम कोट ने नेशनल एलिजिबिलिटी कम एंटरेंस रेस्ट के 5 जून को आय रिजल्ट में दखल देने से मना कर दिया है। परिक्षा में गलत सवाल पूछे जाने की याचिका को लेकर सुप्रीम कोट पहुँचे चात्रों से अदालत ने कहा कि हम विशय के विशय शग्य नहीं हो सकते। क्या हम प्रत्यक बहु विकल्पिय प्रश्ण की जाच करेंगे। कोट ने याचिका दायर करने वाले चात्रों के ग्रुप को याचिका वापस लेने की इजाज़त दे दी है। लेकिन शीर्श अदालत ने चात्रों को हाई कोट में याचिका दायर करने की अनुमती दी है। सुप्रीम कोट ने कहा कि यदि प्रश्ण पत्र में कुछ सवाल गलत थे तो इसके लिए आप हाई कोट में शिकायत कर सकते हैं। गौर्दलब है कि नीट यूजी 2019 परिक्षा में गलत सवाल पूछे जाने की शिकायत लेकर सातरों का एक ग्रूप सुप्रीम कोट गया था। सातरों का कहना था कि परिक्षा में चार गलत सवाल पूछे गए थे। ये सवाल NCRT सिलिबस से बाहर के थे। ठोक मुल्य पर आधारित मुद्रास्फीती मई में 22 महिने के निचले स्तर पर यानी 2.45 पर रही। 1.88 पर अप्रेल 2019 में यह 3.7 पर रही। जबकि मई 2018 में यह 4.78 पर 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 पहुँच गई है। खाद्य वस्तों की कीमतों में बड़ोत्री के कारण ही ऐसा देखने को मिला है। वित्मंत्राले के केंद्री संखे की कारले द्वारा जारी आंकडों के मुताबिक खुद्रा महंगाई दर 3.5 पीस दी हो गई है। टीम इंडिया के पूर्फ दिगज खिलाडी सचिन तेंदुलगर ने एक आस्ट्रेलिया की क्रिकेट बैट बनाने वाली कमपनी स्पार्टन स्पोर्ट्स इंटरनेशनल के खिलाफ एक सिविल केस दायर किया है। इसमें उन्होंने आरोप लगाया है कि कमपनी ने अपने उत्पादों के प्रचार के लिए उनके नाम और तस्वीर का इस्तमाल किया। टैगलाइन भी इस्तमाल कर सकता था। डॉक्यमेंट से पता चला है कि सन्यास ले चुके तैंदुलगर्ट जल्ध ही सम्मंदित कमपनी के प्रड़क्स को बड़ावा देने के लिए काम करने लगे थे। और लंदन और भारतिय वितिय के इंद्र जैसे जगहों पर प्रचार कारे करमों में दिखाई भी दिये। राजस्तान सरकार ने 8 जून को सरिस्का टाइगर रजवर में एक बाग स्टी सोला की मौत पर प्रशासनिक जाँच के आदेश दिये हैं। लापरवाई या जमिदारों की जानकारी के साथ जाच अधिकारी से सरिस्का बाग परियोजना छेतर में सुरक्षा व्यवस्ता को लेकर भी रिपोर्ट तलब की है। भाचपा जैपुर शहर अध्यक्ष, मोहनलाल गुपता, जैपुर सांसद, रामचरन बोहरा, सहित भाचपा नेता और कारेकरताओं ने जल्भवन पर धर्णा प्रदर्शन किया। रैली में भाचपा नेताओं ने सिर पर उल्टे मटके रखकर पेजल संकट के खिलाब विरोज जताया। इस दोरान पूर मंतरी अरुण चतुरवेदी ने कहा कि विदान सभा में भाचपा आमजन की परिशान या कानून व्यवस्ता, पानी की समस्या और किसानों की समस्या को विदान सभा में उठाईगी। उन्होंने कहा कि ट्यूब वैलों को पूरी तरह तयार कर पानी की सप्लाई की जाए टैंकरों की काला बाजारी रुके पानी सभी को मिले इसको सुरनिश्चित करने की मांग को लेकर ये कदम उठाया गया अब हालत यह है कि राजिस्तान सरकार के मंत्री कहते हैं पानी देने के स्थान पर मटके ही नहीं फूटे तो पानी के समस्या किस बात की अभी तरह मटके ही नहीं आज हालत यह हो गई कि टेंकरों की काला वाजारी जो डिस्ट्रिउशन टूब वेल के माद्यम से पानी के सप्लाई करने का सिस्टम है उस सिस्टम को कहां हमें वोट अधिक मिलेते इस आधार पर चेंज करने की बात हो रही है पानी के जो समय के उपर बिजली काट करके लोग उन पर प्रदर्शन किया है सिविल लाइंस वो छेतर है जहां सारी सरकार रहती है मंत्रियों को पानी की आबाद गरती से सप्लाई और आम आत्मी तरही तरही करता रहे इसलिए हमने जगाने के लिए जोलों मुक्य अभिंता मोदे को अपना ज्यापन दिया है और उनसे कहा कि इसका सिस्टम बना करके यह पानी सब तक पहुचे जितना है उसको पूरी प्रोपर तरीके से दिस्ट्रूप्ट करने का सिस्टम मने इसलिए ज्यापन दे करके उनको सही करने की मांदी आज पूरे जेपूर सहर में जिस्तने का पानी के लिए त्राय त्राय मचा हुआ है और आए दिन हम अधिकारीों को सरकार को ग्यापन भी दिये हैं और यह पता था कि विशलपूर में पानी कम है और आज तक उसकी माकूल विवस्ता सरकारी नहीं किये अज परिशान ओकर आज हमारे को यहां पर जल बहुन में आकर ग्यापन देना पड़ने की आशच्छता है जनता जिससरे से पानी के लिए परिशान हो रही है महीला वर्ग विश्यस करके और जो घरेंडी के रूप में काम करती है शसके लिए सबसे ज़दा पानी की समश्या रहती हैं किचन से संभन दीत ओद लुट वातरू से संभन दीत ओचाए पीने के पानी से संभन दीत है हम सरकार से मांग करते है कि विवेश्थित رूप जारी सुभारम करें ताकि पान की किलत खतम हो सकें एनसेस का राज़स्तरिय पुरुसकार वित्रन समहारो जापुर के स्काउट गाइड कार्याले में आयुजित किया गया इस समहारो में उत्सिक्षा मंत्री मुहमर सिंग भाटी ने शिर्कत की कारेकरम में दो महाविध्याले, छे कारेकरम अधिकारी, ग्यारा स्वेम सेवकों और आडी परेड के दस स्वेम सेवकों को पुरुषकरत किया गया इस दोरान मंत्री भाटी ने राच्किय महाविध्याले जैपुर के बधिर विध्यार्तियों के लिए भी NSS की अलग यूनिट शुरू करने की खूशना की साथ ही मंत्री भांवर सिंग्भाटी ने NSS कारे करताओं को बरसात में ज़्यदा से ज़्यदा पोधारोपन करने और रक्तदान करने की अपील की उन्होंने NSS के सामजी कारेों में सक्रियता पर तारीव भी की समारों में उत्सिक्षा सचिव व्यभव गालरिया समेट NSS से जुड़े लोग मौजूद रहे आज NSS का परदेश इस्त्री समान समारों रखा गया इसमें राज्ये बर में उत्वर्ष्ट कारे करने वाले सीख्षक और हमारे जो विद्यारती हैं हमारे इस्टुडेंट्स हैं उनको और जिन बच्चों ने 26 जनुवरी को जो दिली में प्रेड हुई उसमें भाग लिया उन सब को समानित करने का कारिकरम रखा गया और NSS का जो मूल एजेंडा है नोट मी बट यू मतलब मैं मेरे लिए नहीं करूँगा मैं दूसरों के लिए करूँगा आज से 50 साल पहले NSS की इस्तापना हुई और NSS के जो विद्यारती है NSS का जो हमारा केडर है यह बहुत ही अनुसासित तरीके से समाज में हमारे छेतर में रजनात्म कारियों को करते हैं उसमें चाहे हमारे सडक दुरगिटना से बंजने के लिए हेलमेट पहनने की प्रेरणा देने का हो वरक्षार ओपन का वियान चलाने का हो NSS में हम लोग प्रतिवश बहुत सारे कारे करते हैं जैसे ब्लड डोनेशन केंप लगाना सडक सुरक्षा सप्ता मनाना या परियावरन से संबंदीत कारे करना व्रक्षार ओपन से संबंदीत कारे करना या गोशाला और हॉस्पिटल्स में सेवाई उपलब्द कराना रक्तदान शिवेर लगवाना इस तरह के हम बहुत सारे जो सामजिक शेतर से चुड़े कारे हैं वो हम प्रतिवश हम अपने कारे करम अधिकारी और अपने स्वंसेवों के माध्यम से हम करते हैं और उसी का आज ये परिणाम है कि आज मुझे इस लेवल तक मुझे ये उपलब्दी मिली है ये मैं उपलब्दी केवल मेरी अकेले की नहीं है अपीतू में हमारे प्राचारे मोद है हमारे जितने भी मेरे साथ में कारे करम अधिकारी है और जो स्वंसेवक हैं उन सब के सयोग का ये मुझे परिणाम प्राप्त हुआ है राजधानी जापूर में एक भीशन सडक हाथसा हो गया इस हाथसे में तेज रफतार से आ रहे एक ट्रक ने बाइक पर सवार तीन लोगों को पीछे से टपकर मार दी हाथसे में बाइक पर सवार तीन लोगों में से दो की मौके पर ही मौत हो गई वहीं एक अन्य घायल को इलाज के लिए सवाइमान सिंग अस्पताल में भरती कराया गया मृतकों में एक 15 साल की बच्ची भी शामिल है हाथसा इतना भीशन था कि बाइक करीब 20 फीट तक फिसलते वे गई और बच्ची का सिर धर से अलग हो गया ये घटना ख्रिणी फाटक 200 फिट एक्सप्रेस हाईवे पर हुई घटना के बाद ट्रक चालक मौके से फरार हो गया सूसना पर पहुंचे पुलिस ने मामले की जानकारी लेकर घायल को अस्पताल पहुंचाया पुलिस के मताबिक मृतक पायल, दीपक और दीपू मांसरोवर निवासी है वही हाथसे में घायल सुमित का इलाज जारी है बाइक सवार ये लोग बाइक पर खाडुशाम जी के दर्शन कर वापस लौट रहे थे इनके साथ एक अन्य बाइक पर तीन साथी भी मौजूद थे फिलहाल दुरखटना थाना वेस्ट मामले की जाच कर रही है वहीं फरार ट्रक चालक की भी तलाश जारी है जापुर में मेगा मौडल मेकर्स की तरफ से मिस्टर एंड मिस्ट ग्लैमर ओफ राजस्तान का फिनाले संपन हुआ कारेकरम के आयोजक मास्टर विकी सैनी ने बताया कि 20 फीमेल मौडल और 20 मेल मौडल्स ने रैंप पर अपने जलवे बिखेरे मौडल्स को उनके टैलेंट और कई राउंड में जच किया गया जिसमें मिस्टर ग्लैमर ओफ राजस्तान पाली जिले के राजवीर रहे वही मिस्ट ग्लैमर ओफ राजस्तान 2019 का खिताब जापुर की दिव्या चौधरी ने जीता आगरा रोड स्तित सेवाधाम में आनन धाम का लोकारपन समारो हर्शो उल्लास के साथ मनाया गया कारेकरम में निंबाग चारे श्रीजी महराज, अलबेली शरन महराज, सांसद रामचरन बोहरा और अन्य गणमानने लोगों ने शिरकत की सभी अतितियों ने सेवाधाम का अवलोकन किया और कारियों की प्रशन साकी वर्तमान में सेवाधाम में 15 राज्यों एवं विविन धर्मों के 350 पेडित पुरुष एवं महिलाएं भरती हैं इनको आवाज, भोजन, कपड़ा और चिकिस्सा की सुविधाएं निशुल्क दी जा रही है इस बुलेटिन में ये थी अभी तकी खास खबरें देखते रहें दाएंगल लमस्कार ना फ्री का ग्यान ना बक्वास बस हर खबर पर आपका एंगल तभी तो नमबर वन है दाएंगल सब्सक्राइब कीजिए और लाइक और कमेंट चिपकाईए